हेलो फ्रेंड्स, तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि पेज एंड पोस्ट को डुप्लीकेट कैसे करते हैं, और इस वीडियो में हम देखेंगे कि मान लीजिए कि हमारे पास एक हम एक लाइव Website पे काम कर रहे हैं और हमारे पास उसका सी पैनल नहीं है और एफटीपी भी नहीं है। तो उस केस में हमने जावास्क्रिप्ट या फिर CSS कोड ऐड करना है, तो फिर कैसे कर सकते हैं। ओके, तो वो चीज़ देखते हैं। तो एक तो हमारे पास ऑप्शन होती है यहाँ पे कस्टमाइज़ की। तो जैसे कस्टमाइज़ को हम ओपन करते हैं एंड इसमें एक एडिशनल CSS की ऑप्शन होती है हमारे पास। ये देखिए यहाँ पे ये एडिशनल CSS की ऑप्शन होती है। एक तो हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, राइट। और दूसरा क्या है कि हम plugin ऐड कर सकते हैं, plugin इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें हम CSS को भी ऐड कर सकते हैं और JS को भी ऐड कर सकते हैं। तो वो कौन सा plugin है, जैसे यहाँ plugin में जाओगे और ऐड न्यू पे क्लिक करोगे और यहाँ पे सर्च करोगे simple custom CSS and JS। तो ये जो फर्स्ट नंबर पे आपको plugin शो हो रहा है, आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए और एक्टिवेट कर लीजिए। मैंने इसको पहले से ही इंस्टॉल कर रखा है, ठीक है। तो जैसे ही आप इंस्टॉल करोगे तो आपके पास ये ऑप्शन आ जाएगी। अब मैं यहाँ पे मान लीजिए ऐड JS करता हूँ, ऐड कस्टम JS। तो यहाँ पे आप कुछ भी नाम लिख दीजिए कि आप किस टाइप की स्क्रिप्ट ऐड कर रहे हो। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे कस्टम JS लिख देता हूँ और यहाँ पे मैं चेक करने के लिए अलर्ट लगा देता हूँ कि हमारा ये कोड चल भी रहा है या नहीं चल रहा, और यहाँ पे मैं टेस्ट लिख देता हूँ। ये राइट साइड पे हमारे पास कुछ ऑप्शन है कि आप इस फाइल को कैसे यूज़ करना चाहते हो। आ, ये external file as a external file use करना चाहते हो या इंटरनल। ओके, एक्सटर्नल में आपको आपके पास शायद एक लिंक बन के आ जाएगा और इंटरनल में आपके पेज पे ही वो CSS आ जाएगी, सॉरी JS आ जाएगी। और यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है कि आप इसको हेडर में हेडर में ऐड करना चाहते हो या फिर फुटर में ऐड करना चाहते हो। यहाँ पे फ्रंट एंड, जो हमारा फ्रंट एंड अभी उस पर यूज़ करना चाहते हो स्क्रिप्ट को, या फिर जो हमारा एडमिन है, जैसे अभी हम हमने लॉगिन कर रखा है ना, वहाँ पे यूज़ करना चाहते हो, या फिर कोई लॉगिन पेज है वहाँ पे यूज़ करना चाहते हो इसको ना, ठीक है। ओके, चलिए मैं इसको पब्लिश कर देता हूँ। यहाँ से मैंने पब्लिश किया और यहाँ पे मैं रिफ़्रेश करता हूँ पेज को, तो ये देखिए हमारे पास टेस्ट आ गया है। ओके, तो इसका मतलब हमारी जेएस चल रही है। एक बार हम कंट्रोल यू करके भी देख लेते हैं, व्यू सोर्स देख लेते हैं इसका कि हमारे पास ये अलर्ट आया कहाँ पे। मैं यहाँ पे लिखता हूँ तो यहाँ पे आया हमारे पास ये अलर्ट। ओके, और ऐसे ही फिर हम CSS ऐड कर सकते हैं। एक बार CSS भी ऐड करके देख लेते हैं। ये हमारे पास टॉप पे जो सोशल आइकन्स आ रहे हैं इनका कलर मैं चेंज करके देख लेता हूँ थोड़ा सा। ओके, आ, मैं यहाँ पे ऐड कस्टम CSS कर देता हूँ और यहाँ पे इसका नाम लिख देता हूँ कस्टम CSS, और वो हमारे सोशल आइकन्स हैं तो मैं उस पर जो सोशल आइकन्स उसके अंदर एंकर है और एंकर का मैं बैकग्राउंड कलर चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे बैकग्राउंड कलर ब्लैक कर देता हूँ। अभी रेड सा आ रहा है कुछ, इसको मैं इम्पोर्टेंट कर देता हूँ। ओके, चलिए मैं इसको पब्लिश कर देता हूँ और एक बार चेक कर लेते हैं कि आ, हमारी जो ये CSS है वहाँ पे काम कर रही है या नहीं कर रही है। मैं यहाँ इसको रिफ़्रेश करता हूँ तो शायद इसका मेरे अकॉर्डिंग इसका बैकग्राउंड कलर ब्लैक हो जाना चाहिए आइकन्स का। ये हमारा जेएस रन हुई है, ये हमारी CSS अप्लाई हो गई है। ठीक है, तो तो इट मीन्स कि हमारा ये जो plugin हमने इंस्टॉल किया है इसमें जो भी हमने जेएस और CSS ऐड की है ये प्रॉपर वर्क कर रही है। लेकिन मैं रेकमेंड करूँगा कि plugin तभी इंस्टॉल कीजिए आप जब आपके पास कोई ऑप्शन ना हो। ओके, तो इस वीडियो में यही था। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आप मेरे चैनल पे अगर न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का अपडेट आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best.